Hello everyone, welcome to Spandan's cake world. Friends, आज हम बनाएंगे एक ब्यूटीफुल chocolate cake, बिल्कुल क्विक एंड इजी वे से। मैं तो आज बहुत ही हैप्पी हूँ ये केक बना के, कुछ एक्सपेरिमेंट में सक्सेस जो हुई हूँ और साथ ही शेयर करूँगी आप लोगों के साथ कुछ सच हर एक Home Bakers के लिए जो नया नया केक बनाते हैं। आखिर सच क्या है फ्रेंड्स, मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि जितना हो सके आप सबके साथ वो बातें शेयर करूँ कि जिसमें मुझे प्रॉब्लम्स आती है और बिल्कुल सच सच बताऊंगी मेरे सारे प्रॉब्लम्स, ताकि मेरी वीडियोस को देख के आपके हेल्प हो सके और मेरी तरह आप प्रॉब्लम्स को फेस ना करें। तो आइए ये रेसिपी शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, ये हाफ किलो chocolate cake के लिए मैं स्पंज बनाई हूँ। मेरी होममेड प्रीमिक्स है। 200 ग्राम प्रीमिक्स लेके 2 टेबलस्पून कोको पाउडर ऐड करके 7 इंच की टीन में ये स्पंज को बेक की थी। 3 लेयर में कट लगाई, केक बेस 8 इंच की ली, उसके ऊपर केक स्पंज की फर्स्ट लेयर देके इसको हम सोक करेंगे। ये थोड़ी सी गुनगुना पानी में थोड़ी सी चीनी और 2 टेबलस्पून कंडेंस मिल्क और 2 टेबलस्पून चॉकलेट गनाश ऐड करके अच्छे से सबको मिक्स की। फिर उसी जो लिक्विड में बनाई हूँ, जो चॉकलेट गनाश, कंडेंस मिल्क और चीनी पानी, उसी में मैं ये केक की स्पंज को सोक की। फिर इसके ऊपर क्रीम को अप्लाई की, फिर चॉकलेट गनाश दे के ये जो क्रीम के ऊपर अच्छे से स्प्रेड की। फ्रेंड्स, अगर आप देखना चाहते हैं कि ये गनाश कैसे बनाई हूँ और ये जो चॉकलेट की जो स्पंज है, केक स्पंज कैसे बनती है, ये सारे वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है। आप अगर देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर चॉकलेट गनाश को स्प्रेड करके चॉकलेट गनाश के ऊपर अच्छे से भर भर के ये डार्क चॉको चिप्स को दी। फिर केक स्पंज की सेकंड लेयर देकर सेम इसी प्रोसेस से केक की तीनों लेयर को देके केक की क्रम कोट की। फिर क्रम कोट के बाद 1 आवर के लिए फ्रिज में स्टोर की थी। फ्रेंड्स, ये केक का ऑर्डर भी मुझे दूर से मिला था, अपनी ननिहाल से। एक भाभी ने मुझे ये केक बनाने को दिए हैं। उनको पता नहीं था कि मैं केक बनाती हूँ। जैसे उनको पता चला ऑर्डर देकर बोले थे कि जैसे मेरे भैया जी यानी कि भाभी जी का हस्बैंड, उनको पता नहीं चले कि उनको उनके बर्थडे के लिए केक बना रही है। ये सरप्राइज केक था।
फ्रेंड्स, मैं जो आपको सच बताने की बोल रही थी वो क्या है बताती हूँ। जब मैं केक की बिजनेस स्टार्ट की, बहुत सारे कस्टमर ने ऑर्डर दे रहे थे कि उनको चॉकलेट स्पॉन्ज बिल्कुल डार्क चाहिए। मैं तो ज़्यादातर अपनी होममेड प्रीमिक्स से जो कोको पाउडर ऐड करके chocolate cake बनाती हूँ, चॉकलेट प्रीमिक्स यूज़ नहीं करती हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ केक की प्राइस बहुत ही कम बजट में सेल होती है। इसीलिए मैं ज़्यादातर टाइम जो मैदे से प्रीमिक्स बनाकर कोको पाउडर ऐड करके चॉकलेट की स्पंज बनाती थी। तो मैं जो कोको पाउडर यूज़ करती थी उसमें हमेशा ब्राउन कलर की स्पंज बनती थी। ये chocolate cake की स्पंज कैसे डार्क होगा, इसीलिए मैं बहुत सारे वीडियो भी फॉलो की, लेकिन कोई सच नहीं बताए बताते हैं। जिसको भी पूछा वो सिर्फ बोले कि डार्क कोको पाउडर आप ऐड कीजिए, जबकि शॉप में मैं पूछने से शॉप वाले भैया बोलते हैं कि ऐसे कोई कोको पाउडर नहीं आता है। ऐसा कोई कोको पाउडर नहीं है फ्रेंड्स जो हमारे यहाँ पर मिलता है, जिसको मैं यूज नहीं की हूँ। सारे कोको पाउडर ट्राई करते करते बिजनेस को दो साल कंप्लीट हो गया। आखिर सक्सेस आज ही मिला मुझे। मैं ये एक ऐसा कोको पाउडर यूज की हूँ जिसमें सिर्फ वन टेबलस्पून में इतना डार्क स्पंज बना। आपको अगर वो कोको पाउडर का नाम चाहिए तो आप कमेंट कीजिए, मैं वो कोको पाउडर को दिखा के केक में यूज करके और एक वीडियो शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं केक को फ्रिज में से निकाल के ये केक की फाइनल आइसिंग करके ये जो सिलिकॉन ब्रश को घुमा रही हूँ और ये चॉकलेट गनाश है, चॉकलेट गनाश में ये पूरे केक को हम कवर करेंगे। इसमें थोड़ी सी चॉकलेट गनाश मैं डाल दी, फिर इसको अच्छे से घुमा रही हूँ ये जो केक को। फ्रेंड्स देखिए मेरी केक कितनी अच्छी तरह सेट हुई है, जो बेस से गिर नहीं रहा है जैसे भी मैं घुमा रही हूँ। अगर आप भी ऐसे सेट करना चाहते हैं केक को तो क्रीम को पहले अच्छे से बीट कीजिए, फिर ये जो केक अच्छे से सेट होकर रहेगी। क्रीम कैसे बीट करना चाहिए, कैसे प्रीमिक्स बनती है, वैनिला प्रीमिक्स, ये सब कुछ मेरे चैनल पर अपलोड है।
आपको अगर ज़रूरत है वो वीडियो देखना तो आप मेरे चैनल पर देख लीजिएगा। देखिए यहाँ पर मैं स्पून से अच्छे से ये केक को जो चॉकलेट गनाश से अच्छे से कवर कर रही हूँ और इसको छोटी वाली जो स्क्रैपर से घुमा के ये जो बेस को अच्छे से साफ की। फिर इसके ऊपर मेरी ही बनाई हुई कुछ चॉकलेट गार्निशिंग ये मैं केक के ऊपर प्लेस की, उसके बीच बीच में थ्री चेरीज को भी प्लेस की। और भाभी जी ने बोले थे कि जो जानू लिखना था, इसीलिए मैं जानू लिख के वो जो लेटर के ऊपर गोल्डन कलर की जो सीमर आती है जो शाइनिंग के लिए, वो सीमर को गोल्डन कलर की सीमर को दे के मैं ये जो ओवरलुक की हूँ जो लेटर को। फ्रेंड्स, आप अगर ये चॉकलेट गार्निशिंग कैसे बनती है देखना चाहते हैं तो मेरी चैनल पर भी अपलोड है वो वीडियो, आप लोग देख सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो सारे वीडियो की लिंक दी हूँ, आप लोग देख लीजिएगा। देखिए केक के ऊपर ये मैं थोड़ी सी चोको चिप्स, जो डार्क चोको चिप्स देकर अच्छे से इसको गार्निशिंग की। फिर इसके ऊपर थोड़ी सी जो स्प्रिंकल्स है गोल्डन कलर की स्प्रिंकल जो शुगर बॉल वो दे के अच्छे से ये केक को सजाई। फिर इसकी जो बेस है, बेस बॉर्डर ये खाली खाली सा दिख रहा था, इसीलिए छोटे वाले जो स्टार नोजल लेकर ये जो व्हाइट क्रीम को भर के ये मैं छोटी छोटी स्टार फ्लावर बनाई, ये बेस बॉर्डर को कवर की छोटी छोटी स्टार फ्लावर से। तो फ्रेंड्स, मेरी आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? अगर आप लोग मेरी चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट्स में बताइएगा मेरा आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। और वो भाभी ने शाम को ये केक को चुपके से ले लिए थे। Thanks for watching.